जय श्री राम। तो क्या हाल चाल है आप सभी का, आपका फिर एक बार स्वागत है filmy Dose में। और इस वीडियो में मैं आप सभी से बात करूंगा Tiger Nageswara Rao फिल्म के ट्रेलर के बारे में कि मुझे पर्सनली ये ट्रेलर कैसा लगा। साथ ही में हम इस फिल्म की हिंदी डबिंग के बारे में भी बात करेंगे और जो इस फिल्म में वॉइस ओवर है उसकी भी बात करने वाला हूँ कि इसमें रवि तेजा को किसने वॉइस ओवर दी है। तो हमारी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखते रहिएगा। तो जो ट्रेलर की स्टार्टिंग है वो बहुत ही बेहतरीन तरीके से की गई है और जो ट्रेलर का म्यूजिक है वो भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया। ओवरऑल जो ट्रेलर है वो ढाई मिनट का हम सभी को देखने के लिए मिलेगा और इसमें हमें भोजपुरी तड़का भी सुनने के लिए मिलने वाला है।
नाप अच्छा है, सब लौंडा लोग नाप ही देखत है, लेकिन प्यार मोहब्बत जैसी घटिया बेकार बात करत है।
अगर आप सभी लोग हिंदी वर्जन को सुनोगे तो उसमें आपको मोस्टली भोजपुरी टच के साथ ही हम सभी को डबिंग सुनने के लिए मिलेगी, जो कि मुझे सही भी लग रही है। मुझे ऐसा नहीं लग रहा है कि यार ये क्या कर दिया, मुझे वो अच्छा लग रहा है क्योंकि गाँव वगैरह का एरिया है तो जिस तरीके से डबिंग की गई है वो मुझे सही लग रही है। और इस फिल्म में रवि तेजा ने अपने आप को खुद ही डब किया है। खैर ये बात मुझे पता तो थी पर मैंने नहीं बताई, पर अब आप सभी को ये पता चल ही गया होगा कि रवि तेजा ने अपने लिए खुद ही डब किया है और जो उन्होंने अपने लिए डबिंग की है वो मुझे बहुत ही बढ़िया लग रही है। मुझे ऐसा लगा ही नहीं कि भाई वो कोई तेलुगु एक्टर ने अपने आप को खुद ही डब किया है, उनकी हिंदी एकदम सही लग रही है। अगर बात करें बाकी एक्टर्स के बारे में तो अनुपम खेर जी का काम मुझे काफ़ी पसंद आया, उनका एक एक डायलॉग मुझे अच्छा लग रहा था। मुराली शर्मा का भी काम हम सभी को अच्छा लगा। अगर इनकी डबिंग की बात करें तो ये लोग अपनी डबिंग खुद ही करने वाले हैं क्योंकि भाई हिंदी तो आती है ही इन्हें, और अनुपम खेर तो बॉलीवुड के एक्टर ही हैं और मुराली शर्मा भी बॉलीवुड में बहुत पहले से काम करते आ रहे हैं। तो हाँ, दोनों ही एक्टर्स अपने लिए खुद ही डब करेंगे। रवि तेजा भी खुद ही डब करेंगे। कृति सेनन की जो बहन है, क्या नाम है उसका मुझे याद नहीं आ रहा, वो भी अपने लिए खुद ही डब करेगी। तो जो हिंदी डबिंग है वो एक तरीके से आपको ओरिजिनल वॉइसेस ही सुनने के लिए मिलने वाली है फिल्म में। ओवरऑल जो ट्रेलर है वो अच्छा है, वी एफ एक्स जो है वो भी अच्छा है, लेकिन जो एंड में वी एफ एक्स यूज़ किया गया है ट्रेन के साथ, जो आसमान का बैकग्राउंड है वो मुझे थोड़ा सा वीक लगा, लेकिन जो ट्रेलर है वो काफ़ी अच्छा है और ऑडियंस को ये ट्रेलर ज़रूर पसंद आएगा। तो ये फिल्म रिलीज़ हो रही है बीस अक्टूबर को सिनेमाघरों में। आर के डी स्टूडियोज़ इस फिल्म को हिंदी में प्रेजेंट कर रहा है। होपफुली इस फिल्म को अगर अच्छे स्क्रीन्स मिलते हैं तो ये फिल्म काफ़ी अच्छा कमा सकती है। लेकिन आप सभी जानते ही हैं कि इतनी सारी फिल्में रिलीज़ हो रही है ना उन्नीस और बीस अक्टूबर को, तो वो ज़्यादा स्क्रीन्स मिलना मुझे पॉसिबल सा नहीं लग रहा है। पर फिर भी all the best. Hope so कि आप सभी को मेरे आज का रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट सेक्शन में अपनी ओपिनियंस भी जरूर बताइएगा। तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.